नमस्कार दोस्तों, पशु परिचर भर्ती जिसके मात्र और मात्र पचपन दिन एग्जाम के बचे हैं, ये पाँच छः मिनट का एक शानदार आपके लिए वीडियो मैं लेकर आया हूं। ज़्यादा से ज़्यादा सुनने पर जोर आपका होना चाहिए इस वीडियो में। साथियों, मैं यहाँ पर पचपन दिनों के अंदर आपको कौन सी किताबें हैं जिनका अधिक से अधिक अब पढ़ाई पे ध्यान देना, यानी ज़्यादा से ज़्यादा उन किताबों को पढ़ना है, और इसके अलावा इन पचपन दिनों के अंदर कौन सी क्लासेज अटेंड करनी है, कैसे आपको अध्ययन करना है, कितने घंटे तक अगर आप अध्ययन करोगे तो आराम से इस भर्ती में आप सफलता के शिखर पर पहुंच सकते हो। दोस्तों, सभी साथियों का हार्दिक स्वागत और सभी साथियों को नमस्कार। साथियों, अब तक आपने पशु परिचर भर्ती की चाहे कैसी ही तैयारी की हो, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद आप में एक जुनून सा जगेगा, एक आस सी जगेगी कि इस बार अब पचपन दिन अगर मैंने पढ़ लिए या मैंने अध्ययन कर लिया तो मैं इस भर्ती के अंदर सिलेक्शन ले सकता हूं। दोस्तों, तो देखिए, मैं वीडियो की शुरुआत कर रहा हूं। सबसे पहले जो बात मैं आपके सामने रखूंगा वो बात रखूंगा पचपन दिन की। पचपन दिन हमारे पास है अब। अब पचपन दिन के अंदर सबसे बड़ी बात, पचपन दिन में हमें लगभग पढ़ना है, उसकी अगर मैं बात करूं तो चार सौ से पांच सौ घंटे अध्ययन करने हैं। चार सौ से पांच सौ घंटे जो साथी, यानी पचपन दिन में मैं ज्यादा नहीं बोल रहा हूं, पांच सौ घंटे आप अगर पढ़ लेते हो, चाहे अभी तक आपने पढ़ाई की हो या नहीं की हो, तैयारी शुरू की हो या नहीं की हो, ये पांच सौ घंटे आपको सिलेक्शन दिला सकते हैं। बेसिक आप भीड़ को ना देखें कि सर साढ़े सत्रह लाख आवेदन इस भर्ती में आए हैं तो सर हमारा क्या होगा। भीड़ को ना देखें, आवेदन होते रहते हैं। हमें सिर्फ एक सीट चाहिए, हमें सिर्फ एक पद चाहिए और एक पद के लिए उसी के अकॉर्डिंग हमें तैयारी करनी है। पचपन दिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज। सबसे पहले जिन साथियों के पास एनसीईआरटी की बुक्स है, जैसे मैथ है, जैसे साइंस है, जैसे जीके है, पशुपालन है, currentaffairs है जो वर्ल्ड, इंडिया और राजस्थान तीनों जगह का आएगा, एनसीईआरटी की जो पुस्तक है उनका अध्ययन आप करिए। एक नंबर पे आपकी पुस्तकें कौन सी हो गई? एनसीईआरटी की पुस्तकें हो गई। दो नंबर पे आपकी रहेगी आरबीएससी की गाइड।
तीन नंबर पर आपको मार्केट से एक गाइड लेकर आना है, चाहे आपके पास कोई पीडीएफ हो या कहीं पर से आपको पीडीएफ मिल रही है पूरी तो पीडीएफ ले सकते हो। बाकी एक गाइड आप लेकर आओ। गाइड शॉर्ट एंड स्वीट होनी चाहिए, ये ना कि आप जो गाइड उठा कर लाओ उसमें हज़ार बारह सौ पेज हो और कि सर मैं तो पशु परिचर की तैयारी कर रहा हूँ। भाई जी, पशु परिचर के अंदर जो आपका पेपर आएगा वो टेंथ स्तर का आएगा, बेसिक पेपर आएगा, क्वेश्चनों को घुमाया जा सकता है, लेकिन इस तरह आपका टेंथ का, टेंथ तक क्लास का इस तरह उसी के अकॉर्डिंग आपका पेपर बनने वाला है। ये तीन चीज़ें अगर आपके पास है तो ज़रूर इन तीन चीज़ों का आप अध्ययन करें। लेकिन साथियों, इन तीन चीज़ों को खरीदने में काफ़ी रुपये लगते हैं और मेरे बहुत बहुत सारे साथी हैं जिनके रेगुलर मेरे से संपर्क होता रहता है, उनको मैं एक चीज़ बोल दूं कि एनसीईआरटी, आरबीएसई और लगभग 12 से 13 अलग-अलग विषय की गाइडों के आधार पर हमने कंप्लीट पशु परिचर का क्रैश कोर्स जारी किया है। और ये क्रैश कोर्स है ना, जो मात्र मैं आपसे 250 घंटे मांग रहा हूं। 250 घंटे में चाहे आप वर्तमान में जीरो पे हो ना, तो लिख के बोल देता हूं आप 125 प्लस पहुंच जाओगे। 125 प्लस पर्सन है वो आप आराम से अटेंड करने लग जाओगे। इसलिए पहली बात, Kuchaman Online Classes ऐप को डाउनलोड करके इस क्रैश कोर्स को आज ही ज्वाइन कर लें। मात्र और मात्र विद्यार्थी हित को देखते हुए तीन सौ निन्यानवे रुपये में ये कोर्स है, जिसमें ऑल ओवर हर एक चीज आपको देखने को मिलेगी। समझ गए? अब हम आगे की बात करते हैं। क्रैश कोर्स है सभी साथी, क्योंकि पिछले पाँच दिनों में पाँच हज़ार अभ्यर्थी थे शाम की पाँच बजे तक जिन्होंने ये ज्वाइन किया है। अब बाकी अभी सौ डेढ़ सौ बच्चों ने अभी अभी ज्वाइन कर लिया है शाम के टाइम, तो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स बच्चों का मिल रहा है। और आशा करता हूँ जो इस वीडियो को देख रहा है वो अब चूके मत, अब चूकना नहीं है, समय अब कम है, तो इस कोर्स को ज्वाइन कर ले, कोई बड़ी रकम आपसे नहीं ले रहा हूँ। देखिए तैयारी आरबीएसई, एनसीईआरटी और एक गाइड अगर आपके पास है तो उनका अध्ययन करो। पहली चीज होती है, देखो एक तो होती है ऑनलाइन तैयारी जो मैं बोल रहा हूं, एक होती है ऑफलाइन तैयारी यानी आप जाकर कोचिंग करते हैं, और एक होती है सेल्फ स्टडी। तीन प्रकार की होती है। मैं मेरी दृष्टि में सबसे अच्छी और सबसे बेस्ट मानता हूं वो है एक नंबर पे सेल्फ स्टडी। अगर आपने तैयारी कर रखी है, एक बार आपको कोचिंग का सहारा लेना है, अगर आपने ले लिया है, पढ़ लिया है पहले, तो आप कहीं मत जाओ, सिर्फ सेल्फ स्टडी करो, क्योंकि आपके पास नोट्स वोट्स सब कुछ अवेलेबल है।
फिर आती है ऑफलाइन ऑनलाइन, दो कोचिंग है। अगर आपने कोचिंग नहीं की है और आप चाहते हैं कि सर कुछ समय बचा है मैं कोचिंग करना चाहता हूं, ऑफलाइन में मत जाना, ऑनलाइन में चले जाना। मैं ये नहीं बोलूंगा मेरे पास आना, आपका जहां मन हो, जहां आपके दिल को संतुष्टि मिले जिस कोचिंग में, वहां ऑनलाइन में चले जाना, वो कोर्स ले लेना। ऑफलाइन में आपके दिन के पांच से छह घंटे तो बिल्कुल ऐसे ही खराब हो जाएंगे ऑफलाइन के अंदर। ऑनलाइन में एक घंटा भी आपका खराब नहीं होगा, एक घंटा भी। घर पे हो लाइब्रेरी ज्वाइन कर लो, रूम लेकर रहते हो रूम में पढ़ लो, बाकी लाइब्रेरी ज्वाइन कर लो। हर गांव गांव में आज लाइब्रेरी है, क्योंकि एक बच्चों का सुनहरा भविष्य इन लाइब्रेरियों से होकर निकल रहा है। ऑफलाइन कोचिंग में आना जाना, सजना संवरना और फिर पैसे, बर्बादी ही बर्बादी है। ऑनलाइन में बहुत अच्छे अच्छे कोर्स बहुत अच्छी अच्छी रेट में मिल जाएंगे, फिर कुछ नहीं है। और दो जीबी डेटा तो प्रतिदिन आपको मिलता ही है, उसमें आपका प्रतिदिन की क्लासें हो भी जाएगी। तो यहां से पहला टारगेट तो आपको ये लेना है पचपन दिन के अंदर। दूसरा टारगेट मैंने अच्छी तरह आपको बता दिया है, एनसीईआरटी, आरबीएससी और एक गाइड का सारा लेना है। इन सब का निचोड़ हमारे कोर्स में है, वो लेना है। अब आती है बात कि सर मेरे को एक बेस्ट गाइड बता दो। देखो बेस्ट गाइड पूछेंगे सभी कि सर एक किताब को नाम बताओ जो कि सब टॉप की है। पहली चीज, वर्तमान में राजस्थान में प्रचलित सैकड़ों गाइडें हैं जो पशु परिचर भर्ती को लेकर है, लेकिन लगभग गाइडें मैंने पढ़ी भी है, लगभग गाइडों में एक एक दो दो पांच पांच टॉपिक मैंने पढ़ लिए। किसी में तो इतना शॉर्ट दे दिया कि वहां से पेपर आने की संभावना ही नहीं है, और किसी में इतना मैटर दे दिया कि बच्चा उस किताब को ही नहीं पढ़ पा रहा। अब देखिए यहां पे आपको गाइड लेनी है, आप मार्केट जाओ और लगभग ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ पेज तक जो गाइड आपको मिले ना वो गाइड ले लो। किसी भी टीचर की हो, किसी भी पब्लिकेशन की हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सभी में जो गलतियां वो मिलेगी। इसलिए एक गाइड आपको लेनी है मार्केट जाके, जो अच्छी आपको लगे ना, सुंदर टिकाऊ, वो लेके आ जाओ, उसको पढ़ो, अधिक से अधिक पढ़ो। समझ गए? अपने आप अगर आप किसी एक गाइड, जैसे मैंने एक पर्सनल गाइड का नाम बोल दिया, कल को यहां पर जितने बच्चों ने देखा उस गाइड को खरीद लिया और ऐसा हुआ कि उस गाइड से कुछ आया ही नहीं, क्योंकि मेरे को पता है जो गाइड खरीदेगा ना वो कोर्स पे नहीं आएगा।
वो गाइड को ही पढ़ेगा और गाइड के अंदर वही घिसी पिटी चीजें जो आज के 10 साल पहले लिखी गई थी वो की वो चीजें आज लिखी जा रही है। लेकिन जब हम पढ़ाते हैं ऑनलाइन आकर तो एक एक चीज़ को समझाना पड़ता है, एक एक चीज़ को बोलकर बताना पड़ता है, नया अपडेट करना पड़ता है, इसलिए बोल रहा हूं। अब देखो, ये तो हो गया गाइड का मैटर, बेस्ट बुक का मैटर। अब ज्यादा से ज्यादा आपको करना क्या है, कुछ काम करने हैं जिनमें पहला है अधिक से अधिक टॉपिक वाइज एमसीक्यूज अटेंड करने, जितने हो उतने टॉपिक वाइज एमसीक्यूज अटेंड करो। दूसरा, डेली का मॉक टेस्ट ज्वाइन करना शुरू कर दो। चाहे आपने आज कोर्स ज्वाइन किया तो भी मॉक टेस्ट दो, आप वापस ले लेना जब आपका सिलेबस पूरा हो जाए, मैं ढाई सौ घंटे आपके पूरे हो जाएंगे ना pashu parichar crash course में, तो वापस वही मॉक टेस्ट अटेंड कर लेना। और आपको तीस मॉक टेस्ट तो मैं दे रहा हूं और दस मॉक टेस्ट नवंबर में और उपलब्ध करवा रहा हूं, चालीस मॉक टेस्ट दे दूंगा, उससे बाहर वैसे भी कुछ नहीं जाना है। ये दो काम करने। अब मेरे को पता है कमेंट तो आएगा, पक्का आना है। मैं बता दूं आपको, कहीं नहीं जाना। जो साथी यहां तक इस वीडियो पर मेरे पे विश्वास करके आ गया ना, वो प्रतिदिन सुबह ग्यारह बजे मॉक टेस्ट हो या क्वेश्चन हो, यूट्यूब पे जुड़ जाना। प्रतिदिन ग्यारह से बारह एक टॉपिक के क्वेश्चन लेकर आता हूं और लिख कर कहता हूं उससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाने दूंगा। तो सभी साथियों से यही अनुरोध रहेगा कि अधिक से अधिक क्रैश कोर्स को ज्वाइन करिए, जिसमें आपको आरबीएससी मिलेगी, जिसमें आपको एनसीईआरटी मिलेगी और जिसमें दस प्लस गाइड का निचोड़ मिलेगा। यानी सभी गाइडें मैंने पढ़ी, उनके आधार पर नोट्स बनाए, उनके आधार पर क्लासें टीचरों से लगवाई। नोट्स कंप्लीट मेरे हैं, टीचर अलग-अलग इसमें पढ़ा रहे हैं। वो फैकल्टी जो पिछले ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, कई तो ऐसे टीचर हैं जो अठारह अठारह साल से अध्ययन करवा रहे हैं, वो अपना अनुभव साझा करते हैं, लेकिन जो बेस्ट मैटर है वो मेरे द्वारा उनको दिया गया, वो उसमें अपना अनुभव है वो शेयर करते हैं दोस्तों। ओके साथियों, धन्यवाद। शुभरात्रि, जय हिंद, जय भारत।